कहानी का नाम सुनते ही हम सब उसे सुनने के लिए आतुर होई जाते हैं, फिर चाहे हमारी वै कहानी कई बार सुनी हुई ही क्यों ना हो, कहानी ना केवल संदेश पहुँचाने का जरिया है, ये हमें अपनी संस्कृती वै परंपराओं से भी जोडती है, साथ ही कहानिया उस भासा को सीखने में भी मददगार साबित होती हैं, और अगर कहानी में अकबर बीरबल के मज़ेदार किस्से हों, तो क्या कहना, जो हमारी शूजबूज की क्षमता को भी बढ़ा देते हैं, तो चलिए बच्चों, आज हम पढ़ते हैं, एक कहानी जिसमें बीरबल की चतु पराई से सब हैरान रहे गए, हमारी आज की कहानी का नाम है असली मा, समराट का करतववे, परत्वी पर भगवान की चाया के रूप में काम करते हुए, अपने राज्ये में शांती स्थापित करना, कमजोरों की रक्षा करना, और दुष्टों को दंड देना होता है, यानि ये सब काम किसके हैं, किसी भी राजा के या उस राज्ये के समराट के, अकबर को अपनी निस्पक्सता पर गर्व था, आखिर कारवय सेंसा था, दुनिया उसकी सरण में थी, एक दिन उसकी साही अदालत में दो ओरतें, एक बच्चे के साथ आई, वे दोनु फूट फूट कर रो रही थी, पहली औरत ने कहा, जहाँ पना, यह बच्चा मेरा पुत्र है, मैं बहुत बिमार थी, और इसकी देखवाल नहीं कर सकती थी, इसलिए मैंने इसे अपनी सहली के पास छोड़ दिया था, किन्तु अब जब मैं ठीक हो गई हूँ, तो यह मुझे मेरा पुत्र देने से इनकार कर रही है, इस पर दूसरी औरत ने चीख कर अकबर से कहा, मेरे भगवान यह जूट बोल रही है, यह मेरा पुत्र है, और मैं इसकी मा हूँ, यह औरत इस तरह की कहानिया सुना कर, मेरे पुत्र को ले जाना चाहती है, अकबर यह निश्चे नहीं कर पा रह रहे थे कि ओरतों को कैसे न्यार दिलाया जाए, यानि उनका फैसला कैसे किया जाए, उसने अपने सबसे बुद्धिमान मंत्री बीरबल को अधालत में बुलाया, बीरबल ने एक के बाद एक दोनु ओरतों की बात सुनी और सिर हिलाया, फिर वह अकबर की ओर जुखा और पोला, जहाँ पना दोनु ही ओरतें इस बच्चे की मां होने का दावा कर रही है, इसलिए हम इन दोनु को बच्चा दे देते हैं, बादसा के साथ साथ अधालत ने भी बीरबल को आश्च्रिये से देखा, क्योंकि सबने यही सोचा कि बच्चा तो एक है और इसकी मां दो ह हैं, तो कैसे देंगे? बीरबल ने द्वारपाल से कहा, इस बच्चे को पकड़ कर शाही कसाई को दे दो और उसे इसके दो भाग करने को कहो, यानि बच्चे को दो हिस्सों में काट दो, जब द्वारपाल ने पहली औरत के हाथ से बच्चे को लिया, तो वह जोर से उसने विंती की, दया मेरे प्रभू, मेरे बच्चे को नुकसान मत पहुचाओ, दूसरी औरत को ही मेरे बच्चे को रखने दो, मैं अपने सिकायत वापस लेती हूँ, मैं अपने बच्चे से बहुत प्यार करती हूँ, और उसे हानी पहुंचते हुए नहीं देख सकती, य बीरबल मुश्कुराया और अकबर से बोला माहराज यही बच्चे की असली मा है एक मा कुछ भी सेहन कर सकती है किन्तु उसके बच्चे को कोई हानी पहुँचाए यह वैसेहन नहीं कर सकती इस तरह बीरबल ने पैचान लिया कि इस बच्चे की असली मा कौन है अदालत में पीरवल को हर समस्या को सुलजाने के लिए सुन्दर उफार दिया ऐसी ही और मज़ेदार वे ज्यानवर्दक कहानिया सुनने के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल हिंदी कलाकेंदर से